नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि डाइकलोफनेक टैबलेट का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है, डाइकलोफनेक टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और डाइकलोफनेक टैबलेट की वज़से क्या effects हो सकते हैं और यहाँ भी discuss करेंगे कि डाइकलोफनेक टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन conditions में डाइकलोफनेक टैबलेट को लेना recommended नहीं होता है Diclofenic Tablet का उप्योग दर्द और सूजन को कम करने के लिए किया जाता है यदि आपके शरीर पर कोई चोट लगने की वज़ा से सूजन आ गई है तो Diclofenic Tablet दर्द के साथ सूजन को भी कम करती है Diclofenic Tablet का उप्योग सिरदर्ध होने पर मास्पेशियों में दर्द होने पर, जोडों में दर्द होने पर, दातों में दर्द होने पर, कमर के दर्द, कान के दर्द और गले के दर्द आधी कंडीशन्स में डाइकलोफनेक टैबलेट का उप्योग किया जाता है। इसके अलावा रूमेटोड अर्थराइटिस और औस्टियो आर्थराइटिस में दर्द और जोडों की सूजन को कम करने के लिए भी डाइकलोफनेक टैबलेट का उप्योग किया जाता है। डाइकलोफनेक टैबलेट 50 mg, 75 mg, 100 mg व एक 150 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। डाइकलोफनेक टैबलेट के सामान्य साइड इफेक्ट्स में बधजमी, पेट में दर्द, पेट में जलन, कब्स, उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, दस्ट और लिवर एंजाइम बढ़ सकते हैं। ज्यादा लंबे समय तक डाइकलोफनेक टैबलेट को लेने से किड्नी वर लिवर डैमेज हो सकती हैं। अगर आप डाइकलोफनेक टैबलेट का सेवन कभी कभार करते हैं, तो ऐसे में ज्यादातर व्यक्तियों में कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। अगर आप Diclofenic Tablet को दिन में कई बार या ज्यादा लंबे समय तक लेते हैं, तो ऐसी स्थिती में Diclofenic Tablet की वज़े से साइड इफेक्स होने का रिस्क भी अधिक हो जाता है. अब हम डिसकस करेंगे की Diclofenic Tablet को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है. Diclofenic Tablet को खाना खाने के बाद लेना रेक्मेंडेड होता है. आम तौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर शुरुआत में Diclofenic 50MG Tablet को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं. लेकिन बाद में जरुरत पढ़ने पर डॉक्तर Diclofenic Tablet की डोस को बढ़ा भी सकते हैं. कुछ व्यक्तियों को डॉक्तर केवल दर्द होने पर ही Diclofenic Tablet को लेने की सलाह देते हैं. Diclofenic Tablet की खुराक, उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है. इसलिए Diclofenic Tablet को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्तर की सलाह के बिना Diclofenic Tablet को नहीं लेना चाहिए. पेट में अलसर होने पर, पेट या आंतों में ब्लीडिंग की समस्या होने पर, किड्नी, लिवर या दिल से संबंधित कोई गंभीर बीमारी होने पर Diclofenic Tablet को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है. इसलिए इन कंडीशनस में डॉक्तर की सलाह के बिना Diclofenic Tablet को नहीं लेना चाहिए. अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं, Diclofenic Tablet को ले सकती है या नहीं. प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए डाइकलोफनेक टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है इसलिए डॉक्तर की सला के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्थन्पान करा रही महिलाओं को डाइकलोफनेक टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका डाइकलोफनेक टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं। झाल्व पुछ सकते हैं।